अपनी पत्नी के साथ एक दोस्त का अवैध संबंध होने के कारण पहले दोस्त को शराब पिलाई, फिर उसे पीटते हुए गंगा किनारे ले जाकर तीन साथियों के साथ मिलकर धारदार हथियार से गला रेत कर हत्या कर दी। मृतक की पहचान गौरीपुर निवासी प्रभास झा के पुत्र मंगल कुमार झा के रूप में हुई है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि सिकियाधार गंगा घाट के समीप अपराधियों ने बिहपुर थाना क्षेत्र के गौरीपुर निवासी मंगल कुमार झा की गला रेत कर हत्या कर दी और सबको घटनास्थल पर ही छोड़कर सभी अपराधी फरार हो गए। पुलिस को घटना की सूचना तब मिली जब विभिन्न गांवों के पशुपालक गंगाधार की समीप गए, जिसके दौरान चरवाहों की नजर शव पर पड़ी। इसके बाद इलाके में सनसनी मच गई एवं शव देखने के लिए लोगों की भीड़ घटनास्थल पर जुट गई। इस बीच घटना की सूचना मिलने पर खरीक एवं बिहपुर पुलिस मौके पर पहुंची और सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए नौगछिया अनुमंडल अस्पताल भेजा। वहीं घटना के संबंध में कोई कुछ भी बोलने से साफ परहेज कर रहा है। हालांकि कुछ लोग दबी जुबान में चर्चा करते दिखे कि सुबह में लत्तीपुर में शराब पार्टी का आयोजन हुआ था, जिसमें मृतक समेत पांच लोग शामिल हुए थे। उसके बाद मृतक को लत्तीपुर के भुसखोरी रजक समेत तीन अन्य लोग लात घूसे से पीटते हुए बांध की तरफ ले जा रहे थे। भुसखोरी के पास पसियानी थी, जिसके कुछ देर बाद ही युवक की गला रेत कर हत्या होने की सूचना मिली। युवक की अपराधियों ने निर्मम तरीके से हत्या की है। वहीं पुलिस को एक सीसीटीवी फुटेज भी मिला है, जिसमें हत्या करने के बाद भुसखोरी रजक पसियानी लेकर घूमता नजर आ रहा है। नौगछिया एसडीपीओ दिलीप कुमार ने कहा कि पुलिस जांच में जुट गई है, दोषियों को जल्द ही पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। वहीं एसपी सुशांत कुमार सरोज ने बताया कि पुलिस ने छापेमारी कर आरोपित भुसखारी रजक को गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ में भुसखारी ने बताया कि मंगल झा से मेरी पत्नी का अवैध संबंध था, इसलिए शराब पिलाने के बाद साथियों के साथ मिलकर उसकी हत्या कर दी। मंगल मेरा दोस्त था, वो हमेशा मेरे घर आया करता था और इस बीच मेरी पत्नी के साथ उसका अवैध संबंध हो गया था और जब मुझे इसकी जानकारी मिली तो मैंने उसकी हत्या करने की ठान ली थी। वहीं एसपी ने बताया कि निशानदेही पर घटना में शामिल अन्य बदमाशों की तलाश की जा रही है। मृतक के परिजनों में फिलहाल घर में एकमात्र सदस्य उनके पिता हैं, जिनकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, जिसके कारण वो कुछ भी बताने में असमर्थ है। इसके अलावा मृतक का छोटा भाई हैदराबाद में रहकर मजदूरी कर रहा है, तो मां कुछ वर्ष पूर्व ही मर गई है। मृतक के पड़ोसियों ने बताया कि मृतक भी हैदराबाद में रहकर मजदूरी करता था, जो लॉकडाउन में घर आया था तब से यही था। मृतक कुछ सन की मिजाज का था।